त्रीड वेट इंजक्शन के बारे में बात करेंगे आज़ां दूसे लोगों में सका कन्क्यूजन है किसे किस प्रकार देना चाहिए रोज क्या है किस रूट से देना चाहिए साइट घ्रक तो नहीं है इस इंजक्शन का रेग्रेंसी में दे सकते हैं कि नहीं तो पूरी टिटिल से बात करेंगे इस वीडियो में इंजक्शन के बारे में तो बने रहे हैं अन्त तक वीडियो पूरा देखें ट्राइवेड इंजक्शन जो इंटास कमपनी का है जिसमें बिटामिन बी बन बिटामिन बी सिक्स और बिटामिन बी ट्वेल कंटेंट में आता है तो सबसे पहले बात करें किया ट्राइवेड इंजक्शन किन किन बीमारियों में दिया जाता है तो जैसे इनरॉक्षिया की कंडिशन में पस खाना पीना कम खा रहा है पस कमजूर हो रहा है वो ग्रोथ नहीं कर रहा है तो उस वरस्ता में इसे दे सकते हैं इसके अलावा पस में विटामिन बीवन की कमी से पस में नर्वस डिशोडर की समस्या है तो भी इसे दे सकते हैं पस में किसी कारणवस हैवी एंटिवाटिक्स दिये जाते हैं तो उनके साथ भी दे सकते हैं या विटामिन बी कमी से बैरी बैरी लोग हो चुका है तो उस अवस्ता में भी इसे दे सकते हैं विटामिन बीवन को थाय में हैड्रो कॉलराड भी कहते हैं विटामिन बीशिक्स की कमी में इसे दे सकते हैं जैसे स्किन रेसे इम्मिनिटी कमजोर होना थकान होना जूड़ों में दर्द या पसुका जल्दी जल्दी पीमा पड़ जाना विटामिन बीशिक्स बॉड़ों बॉड़ी में प्रोटीन है फैट है और रेड ब्रड सेल्स और नीरो ट्रांस्मीटर के निर्माड के लिए जरूरी है इस पोसकत की कमी से इस शिम्टम्स आपको देवने को मिल सकते हैं तो इसमें आप दे सकते हैं विटामिन B12 पस की नसों को भजबूत करता है या पस को चलने पिनने में या उटने बैटने में कोई दिक्कत हो रही है कभी-कभी एनीमिया हो जाता है यानि खुन की कमी हो जाती है तो इस इंजक्शन का उपियोग आप अमने पस में कर सकते हैं यानि लगवक सभी बीमारियों में से दे सकते हैं इसका किसी भी तरह का साइड़क्ट नहीं देखने को मिला है अब तक इसका रोज है छोटे जानवर जैसे भेड भकरी जो 20 केजी तक हैं उसमें 3 एमेल और 20 से 50 केजी हैं तो 5 एमेल तक दे सकते हैं और बड़े जानवरों में से जिनका बाडी बेट 300 केजी से उपर है उनमें 20 से 25 एमेल तक दे सकते हैं और उससे कम बड़े बेट है तो 10 से 15 एमेल तक इंट्रा मस्कुलर या इंट्रा बीनस दोनों रूप से दे सकते हैं अगर ड्रिप दे रहे हों तो ड्रिप में भी डाल सकते हैं प्रेगनेंसी या नोन प्रेगनेंसी दोनों बस्ताओं में से दे सकते हैं प्रेवनेंजी सेफ है, 30 ml और 100 ml में टीपेकिन में आपता है